देश की सबसे लंबी 981 क्लोमीटर दिल्ली लेह बस सेवा आज से केलंग से लेह के लिए शुरू हो गई है SDM केलंग रजनी शर्मा ने आज केलंग बस स्टेंड से लेह के लिए बस सेवा को हरिजंडी देखाकर रवाना किया इस अफसर पर पहली बस से लेह जाने वाले परिटकों और सवारियों का निगम प्रबंदन की ओर से उपमंडल अधिकारी ने खताक पहना कर सम्मानित किया देश की सबसे लंबी और उचाई वाली दिल्ली लेह बस सेवा जो की चार दर्रों बारालाचा पास, नकिला दर्रा, लाचुंगला पास और तांगला पास से होकर हिमाचल से लद्दाग पहुँचेगी इस सफर में लगबग 33 घंटे लगेंगे दिल्ली से लेह तक बर्फ के बीच और चार दर्रों से होकर गोजरने वाले इस सफर में तांगला पास से होकर हिमाचल से लद्दाग पहुँचेगी इस सफर में 1627 रुपे किराए में अब परेटक पाहडों का मजा ले सकेंगे SDM रजनी शर्मा ने बताया कि आज 11 जून से दिल्ली लेह बस को केलंग से लेह के लिए आरंब कर दे गया है पिछली बार ये सेवा 8 जून को आरंब हुई थी इसे परेटकों सहित लेह जाने वाले लोगों को सुविधा मिलेगी आज जो हमारा दिल्ली ले डोट है इसका शुबारम किया गया आज 11 जून को पिछले वर्ष 8 जून को इसका शुबारम भुआ था ये टोटल दिल्ली से ले तक 981 किलोमेटर का सफर है जो ये हमारा रूट तै करता है और इसमें किराया जो है 1627 रुपए इसका किराया है ये चार माउंटेन पासिस को प्रोस करते हुए हमारी एचाटी से की बस ले अपने गंतवे स्थान पहुंचती है और रगवग ते 30 घंटे का सफर तै करके ये अपने गंतवे स्थान पहुंचेगी इसकी समय साड़नी में बड़ा सा बतलाव किया गया विए दिन को बारा वजे दिली से चलेगी और अगले दिन शाम को आठ वजे इसका प्रोबेवल अराइबल है ले में इसे जितने भी हमारे परियाटक हैं और स्थानिये लोग हैं जो ले जाने के लिए चुक रहते हैं उनको काफी सुविधा होगी क्योंकि कम किराये में और सुविधा के साथ हो ले पहुंच पाएंगे वहीं क्षेत्रिय प्रबंदक राधा देवी ने बताया कि निगम जल्द ही नीमू पदमू दार्चा सडक और शिंकुला दर्रा होकर नया रूट आरंब करने जा रहा है ये बस पदम से मनाली के बीच चलेगी निगम प्रबंदन से अनुमती मिलेने पर 15 जुलाई को इस न हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें इसी तरह के और भी अपडेट्स के लिए फॉलो करें हमारा इंस्टेग्राम पेज हिमाचल.केश्री